नमस्कार एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में Sadhguru Copies Osho. दोस्तों, इस इस टॉपिक के ऊपर मैं कभी वीडियो बनाना नहीं चाहता था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें देखने के बाद आखिरकार मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है और this is the end of the debate. इस वीडियो के बाद आपके मन में कोई डाउट नहीं रहेगा कि क्या सदगुरु सही में ओशो को कॉपी करते हैं। ओके, तो जितने भी लोग ये सारी बातें बोलते हैं वो सदगुरु के बारे में कुछ नहीं जानते हैं और मुझे लगता है कि वो ओशो के बारे में भी कुछ नहीं जानते हैं। उन्होंने दो चार बातें ओशो की सुनी और कह दिया कि सदगुरु भी उन्हीं की जैसी बातें करते हैं, इसलिए सदगुरु ओशो को कॉपी करते हैं। और भाई जो ओशो फ़ैन है शायद इस वीडियो में उनको दो चार बातें लग भी सकती हैं, तो मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने भी ओशो को बहुत ज़्यादा सुना है और Osho I really bow down to him, क्योंकि जो कैलिबर उनका था, जो रिवॉल्यूशनरी बातें उनकी थी, वो बातें कोई और नहीं करता, और जिस निडरता के साथ वो बातें करते थे वैसा कोई और मैंने बातें करते हुए नहीं सुना है। उनकी बातें अनेकों अनेकों लोगों को इंस्पायर करती हैं, बिल्कुल करती हैं। और कभी-कभी जब भी मैं, मैं अभी भी उनकी बातें सुनता हूँ तो बहुत मज़ा आता है। उनको, उनकी ग्रेटनेस देख के बहुत बहुत ज़्यादा, मतलब एक तरीके से होता है कि ओवरवेलमिंग। लेकिन फिर वही बात आती है, बहुत सारे बुद्धिजीवी ये कहते हैं कि सदगुरु ओशो को कॉपी करते हैं। तो भैया if I am a follower of him, मैं ये बात तो ज़रूर डिफेंड करने आऊँगा ही आऊँगा। मैं सदगुरु के द्वारा दी गई जो प्रैक्टिसेस हैं उन्हें करता हूँ, और मैंने ओशो को भी बहुत सुना है, सदगुरु को बहुत सुना है, बहुत बहुत ज़्यादा सुना है, तो इस बारे में बात करना ज़रूरी है। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, अगर आपको लगता है कि मैं स्लो बोल रहा हूँ, आप वीडियो को स्पीड टू टाइम्स कर सकते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं ओशो के बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूँ। जब ओशो पैदा हुए थे तो पैदा होने के तीन दिन बाद तक उन्होंने दूध नहीं पिया था, तीन दिनों तक दूध नहीं पिया था। और जब वो बड़े हुए तो उनसे पता पूछा गया, जब वो एक लेवल पे आ चुके थे तो उनसे पूछा गया था कि आपने दूध क्यों नहीं पिया था, तो उन्होंने बोला था कि उनके पिछले जन्म में वो उपवास पे थे, इक्कीस दिनों के उपवास पे थे और अठारहवें दिन उनकी हत्या हो गई थी। तो तीन दिन वो उपवास पूरा करना था उनको, तो जब वो पैदा होते तो तीन दिन तक वो अपना उपवास पूरा करते हैं। ओके, फिर ओशो के बारे में अनेकों ऐसी बातें हैं। ओशो के बारे, ओशो की जब जन्म कुंडली बन रही थी तो उन्होंने, जो पंडित थे उन्होंने बताया था कि <clears throat> ओशो के हर सात साल में मृत्यु का योग बन रहा है। सात, चौदह, इक्कीस, इक्कीस साल तक उनके मृत्यु का योग बन रहा था। तो जब वो चौदह साल की उम्र में थे तो उन्होंने एक मंदिर में जाकर अपनी मृत्यु का इंतज़ार किया था, लेकिन वहाँ पर उनको मृत्यु नहीं आई। मानो यमराज भी कह रहे हो कि इन्हें लेकर नहीं जाना है, इनका तो इस धरती पे बहुत बड़ा कार्य बचा हुआ है।
फिर दोस्तों इसके बाद 21 साल के जब वो थे तो उनके बारे में यह पहली घोषणा कर दी गई थी कि अगर यह बालक 21 साल तक जी गया तो ये अपने जीवन काल में बुद्धत्व को प्राप्त कर लेगा। और ये बात बिल्कुल सत्य भी सिद्ध हुई कि जब वो 21 साल के थे तो उनको एक किसी एक पेड़ के नीचे बैठे हुए समाधियों का अनुभव हुआ। और दोस्तों जब वो उनका अनुभव मैंने Osho के मुंह से सुना था तो बहुत बहुत मेस्मराइजिंग था वो और बहुत मज़ा आया था वो सुनकर, बहुत बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। वो ऑडियो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, वो एक बार आई थी और हमने सुना था उस समय पर, उसके बाद वो ऑडियो डिलीट हो गई थी। तो 21 साल के बाद फिर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें करी। वो कभी वो किसी कॉलेज में प्रोफेसर भी रहे, वो बहुत तगड़े रिबेलियन थे, मतलब वो जो उनके आसपास चल रही प्रथाएं थी उनको उनके ऊपर बहुत कड़ा प्रहार करते थे। तो इस वजह से वो एक यूनिवर्सिटी में भी नहीं रह, रह पाए और एक तरीके के वो क्रांतिकारी थे। तो फिर उन्होंने बड़े-बड़े मंचों पे जाके बोलना स्टार्ट किया और बड़े-बड़े डिबेट में वो हिस्सा लेते थे, उनसे डिबेट में कोई जीत नहीं पाता था। और फिर धीरे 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 उन्होंने और इस, इस डायरेक्शन में काम किया और फिर जाकर अपने मेथड्स ईजाद किए और लोगों तक वो पहुंचाने की कोशिश करी। अब इसके अलावा Osho के बारे में एक और बात बताई जाती, अपनी लाइफ में उन्होंने लाखों किताबें पढ़ी। एक दिन में लगभग वो 3 से 4 किताब पढ़ लेते थे। अब आप ध्यान से सुनिएगा कि Osho एक दिन में 3 से 4 किताबें पढ़ रहे हैं। आप लोगों ने बात करी कॉपी करने की, ओके, कॉपी करने की बात करी जा रही है तो मैं केवल कॉपी करने वाले पॉइंट के ऊपर बात करूंगा। एक व्यक्ति जो 3 से 4 किताबें पढ़ रहा है वो कितना बड़ा, कितना ग्रेट होगा, मैं उसकी ग्रेटनेस की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर वो एक दिन में 3 से 4 किताबें पढ़ रहा है तो उसके पास उन किताबों का कुछ नॉलेज तो आया होगा, ठीक है। और जब वो अपने जीवन काल में लाखों किताबें पढ़ चुका है तो उसके पास उन किताबों का नॉलेज आया होगा, जाहिर सी बात है। लेकिन जब वो उन किताबों से उठाई गई बातें आपके सामने बोल रहे हैं तब तो आप नहीं कहते कि Osho उन लोगों को कॉपी कर रहे हैं जिनकी बातें वो आपके सामने कर रहे हैं। लाओत्ज़ो के बारे में बात करते हैं, वो भगवान बुद्ध की द्वारा दी गई जो चीज़ें हैं उसके बारे में बात करते हैं, जीव जय कृष्णमूर्ति, अनेकों लोगों के बारे में जब वो बात कर रहे हैं तब आप ये नहीं कह रहे कि Osho ने उन लोगों को कॉपी किया। लेकिन आपके दिमाग में अचानक से ये सवाल बढ़ जल्दी उठ गया कि Sadhguru Osho को कॉपी करते हैं, जबकि इस बात का भी मैं पूर्णतः खंडन करूंगा आगे चलकर। सो, जब Osho लाखों किताबें पढ़ चुके हैं अपने जीवन काल में, उन्होंने किसी को कॉपी नहीं किया, नहीं किया। उनकी जो नॉलेज है वो पता नहीं कहाँ से आ रही है, वो अपने आप में बहुत बड़े ग्रेट ह्यूमन बीइंग है, लेकिन Sadhguru Osho को कॉपी कर रहे हैं, ये बड़ी बात आपने बोल दी। और आप, आपके पास कोई ऐसा प्रूफ भी नहीं है, 100% प्रूफ भी नहीं है कि उन्होंने उनकी ही किताबें पढ़ी थी। ओके, अभी आगे चल के सारी चीज़ें मैं एक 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 तरीके करके क्लियर करूंगा, फिर कहते हैं, ठीक है। ये तो रही नॉलेज की बात, नॉलेज तो कहीं से भी ली जा सकती है, कहीं से भी कोई भी ले सकता है, कोई भी ले सकता है, इसको साइड रख देते हैं। अब फिर Osho की मेडिटेशन टेक्निक्स की तरफ आते हैं। Osho ने अपने जीवन काल में विज्ञान भैरव तंत्र को बड़ा फेमस किया था। और विज्ञान भैरव तंत्र किसने दिया था?
विज्ञान भैरव तंत्र दिया था महादेव ने माँ आदि शक्ति को। महादेव ने माँ आदि शक्ति को 112 तरीके के जो मेडिटेशन टेक्निक है उनके बारे में बताया था अमरनाथ की गुफा में। तो ये 112 टेक्निक एक किताब में लिखी गई और इसको विज्ञान भैरव तंत्र बोला जाता है। विज्ञान का मतलब होता है विशेष ज्ञान, वो ज्ञान जो आपको इस भवचक्र से पार ले जा ले, वो ज्ञान। तो 112 तरीके वो हैं। जब Osho विज्ञान भैरव तंत्र की बात कर रहे हैं तो इसमें Osho का क्या योगदान है? क्या योगदान है इसमें? मतलब उन्होंने ईजाद किया ये। अब आप ये क्यों नहीं कह रहे कि उन्होंने कॉपी किया? उन्होंने विज्ञान भैरव तंत्र को कॉपी किया है, उनके मेथड कहाँ है? कहाँ है उनके मेथड? बात ये नहीं है, मैं उनकी ग्रेटनेस को डिनाई नहीं कर रहा हूँ। मेरे को बात इस चीज़ की परेशानी है कि आप ये कैसे बोल रहे हो बार बार कि सदगुरु ने Osho को कॉपी किया, लेकिन Osho इतने सारे लोगों को कॉपी करते हुए आ रहे हैं, तब तो आप कुछ नहीं बोल रहे हो। जो व्यक्ति एक दिन में तीन से चार किताब पढ़ता है वो कॉपी नहीं कर रहा क्या दूसरों को? वो नहीं कर रहा है क्या कॉपी? कॉपी करने में कोई बुराई नहीं है, आप कहीं ना कहीं से पढ़ के आते हो। और वैसे भी ये दुनिया हमने तो बनाई नहीं है, हम ऑलरेडी किसी न किसी चीज़ को कॉपी कर रहे हैं, हम नेचर को कॉपी कर रहे हैं। नेचर, कई लोग बोलते हैं कि नेचर हमारा गुरु है, तो उसकी तो हमारी तो कोई औकात ही नहीं है यहाँ पर, कोई औकात ही नहीं है। हम नेचर के द्वारा दी गई जो चीज़ें हैं उनको कॉपी कर रहे हैं। Osho तो पहले जिन्होंने किताब लिखी होंगी उन्होंने भी कहीं ना कहीं से लिखी होंगी। भगवान बुद्ध की अगर वो बात कर रहे हैं तो भगवान बुद्ध ने अनेकों अनेकों जन्मों में जो ज्ञान अर्जित किया, इस क्रिएशन का जो ज्ञान अर्जित किया, वो आपके सामने रख दिया। Osho ने वो पढ़ा, वो आपको आके बता रहे हैं। और Osho के पास अगर अपने मेथड से, तो बात बात में भगवान बुद्ध के मार्ग की बात क्यों कर रहे हैं, या फिर लाओत्से के मार्ग की बात क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? ऐसे तो सदगुरु ने कभी किसी के बारे में ज़्यादा कोई बातचीत नहीं करी कि वो उनका मार्ग ये है कि साइड में बैठ जाओ और देखो कि क्या चल रहा है। ऐसे बारे, इस बारे में तो कोई ऐसे सदगुरु ने बात नहीं करी, करी ही नहीं। आप बड़ा कह रहे हो कि Sadhguru Osho को कॉपी करते हैं, कॉपी तो Osho कर रहे हैं, इतने सारे लोगों की बातें बोल रहे हैं आपके सामने पे आके। उसके बाद जब वो सब कुछ पढ़ रहे हैं, उनके पास अपनी विजडम होगी, उस विजडम को यूज़ करके आपके सामने चीज़ें रख रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने चीज़ें रखी उस तरीके से आज तक किसी ने भी नहीं रखी है, उस तरीके से किसी ने भी चीज़ें नहीं रखी है। इस चीज़ के लिए हम उनको बाउ डाउन करते हैं और करना भी चाहिए। इतना great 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 human being आपके सामने आया है और आपको, आप उनको मिस कर जाओ, ये बड़ी बेवकूफ़ी होगी। उनको तो मिस करना ही नहीं है। पर ये कहना कि Sadhguru Osho को कॉपी करते हैं और ये इस तरीके से कहना, इस कन्विक्शन से कहना कि ये गलत है, और ये तो ये मतलब बिल्कुल नकार देना, और जब वो कॉपी कर नहीं रही है तब बोलना, ये बहुत गलत चीज़ है।
ओके, सो बात केवल इसी सोच पर है, ये इसी सोच के लिए है कि आप कैसे कह रहे हो कि उन्होंने कॉपी करा और आप इनकी ग्रेट, इनको बड़ा ग्रेट बता रहे हो। ग्रेट है बट हज़ारों लाखों किताबें पढ़ने के बाद। ओके, हज़ारों लाखों किताबें पढ़ना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, मेरी कोई औकात नहीं है। पर फिर वही बात आ जाएगी कि पढ़ा तो कहीं से, कॉपी तो कहीं से किया, अपने आप नहीं था उनके पास, उन्होंने अनेकों किताबें पढ़ी, विज्ञान भैरव तंत्र पढ़ा, क्या पता वो पढ़ते पढ़ते उनके दिमाग में कुछ क्लिक करा होगा कि मैं अपना मेडिटेशन टेक्निक दूँ। वहीं से तो दी। 112 टेक्निक के अलावा एक और टेक्निक हो नहीं सकती, कोई और टेक्निक हो ही नहीं सकती। ये महादेव ने खुद कहा है कि इसके अलावा कोई और टेक्निक हो ही नहीं सकती। अगर कोई और टेक्निक होती तो 112 के अलावा एक सौ तेरह तेरहवीं भी होती। इसके पीछे भी रीज़न है कि 112 चक्र है जिनके ऊपर आप डायरेक्टली काम कर सकते हो। दो चक्र नॉन फिजिकल वाले रियल के होते हैं, उनके ऊपर काम नहीं किया जा सकता, इसीलिए 112 टेक्निक है। तो 112 के अलावा और कोई टेक्निक नहीं है। फिर मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ, ठीक है, जब आपको सुनना ही है तो पूरा सुनिए। Osho ने भगवान बुद्ध के द्वारा दी गई जो टेक्निक थी विपश्यना, विपश्यना नाम का शब्द भारतवर्ष में, विद्या भारतवर्ष में श्री एस एन Goenka Ji लेकर आए थे। श्री एस एन गोयनका वो बर्मा से यह विद्या भारत में लेकर आए थे भगवान बुद्ध के जाने के 2500 वर्ष के बाद। 2500 वर्ष के बाद वो विद्या भारतवर्ष में लौट कर आई। क्यों आई? क्योंकि वो लुप्त हो चुकी थी। और भगवान बुद्ध ने जिस समय पर यह विद्या अपनी माता श्री और अपनी जो उनकी भार्या थी उनको दी थी, उसके बाद उनकी जो माता श्री थी जिन्होंने उनको पाला था, बड़ा किया था, जो भगवान बुद्ध की अपनी माता थी, वो तो जन्म देने के बाद उनका निधन हो गया था, लेकिन उनको जो जिन्होंने पाला था उन माता को जब भगवान बुद्ध <clears throat> Vipassana का, विपश्यना की विद्या देते हैं तो वो भी उनसे अनुरोध करते हैं कि हम लोगों को भी अपने संघ में शामिल करो। तो भगवान बुद्ध ने उसी दिन कह दिया था कि अब इस संघ में महिलाएं हमने सम्मिलित कर ली है तो भारतवर्ष से यह विद्या 500 वर्षों के बाद लुप्त हो जाएगी, परंतु ढाई हजार वर्ष के बाद यह विद्या पुनः भारतवर्ष में आएगी। और ढाई हजार वर्ष के बाद ही श्री एस एन Goenka Ji यह विद्या भारतवर्ष में लेकर आए थे। और जिस दिन वो बर्मा से यह विद्या भारतवर्ष में लेकर आए थे उस दिन, उस दिन तूफान चले थे। जैसे ही वो भारतवर्ष में यह उन्होंने कदम रखा था इस विद्या के साथ, इस भारतवर्ष में तूफान आए थे। आप सर्च कर लेना विपश्यना पूरे दुनिया में श्री एस एन Goenka Ji के आने के बाद विख्यात हुई है। वो केवल बर्मा में ही चल रही थी, आसपास के छोटे छोटे इलाकों में चल रही थी। उन्होंने ही पूरे विश्व भर में दो ढाई सौ विपश्यना के केंद्र बनाए। वहाँ पर यह विद्या मुफ्त में दी जाती है, शिविर कराए जाते हैं, दस दिन, बीस दिन के, चालीस दिन के, साठ दिन के, ऐसा चलता है ये। तो यह विद्या श्री एस एन Goenka Ji ही लेकर आए थे। और अब जब आप श्री एस एन Goenka Ji की बातें सुनेंगे तो आपको उनकी बातों में सच्चाई नज़र आ जाएगी, सब कुछ नज़र आ जाएगी, उनकी बातों की गहराई नज़र आ जाएगी। ओके, और यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है जहाँ पर श्री एस एन Goenka Ji साफ साफ कहते हैं कि Osho तो बेचारा है। बेचारा क्यों है? क्योंकि वो अपने कुछ मित्र साथियों को भेजता है मेरे पास विपश्यना सीखने के लिए और मुझे पत्र लिखता है कि इनको सिखाओ, खुद नहीं आएगा, अपने मित्रों को भेजता है, वो वहाँ से सीख के आते हैं, Osho खुद नहीं आता। जो उन्होंने सीखा उसको सुनकर Osho खुद लोगों को विपश्यना सिखा रहा है। श्री एस एन Goenka Ji साफ साफ कहते हैं बेचारा है, इतना बुद्धिमान होने के बावजूद भी वो ऐसी हरकत कर रहा है कि विपश्यना की गहराइयों में वो खुद नहीं गया पर वो लोगों को विपश्यना सिखा रहा है। तो आप सोचो कि अब कॉपी कौन कर रहा है, कौन कॉपी कर रहा है? रिवे-, वो रिबेलियन थे, रिबेलियन थे, बट जब ये चीज़ें मेरे सामने आती हैं तब मुझे पता चला कि कुछ ना कुछ तो खामियां रही होंगी, क्योंकि श्री एस एन Goenka Ji किसी के बारे में कुछ नहीं बोलते। बोले आप उनकी खुद की वीडियोस देख सकते हैं और जो आपको फ्री में शिविर करवा रहे हैं। धर्म, धर्म को अगर आपको जानना है कि जो भगवान बुद्ध ने जिस धर्म की बात करी है, जो धर्म इस दुनिया को चला रहा है, वो एक्चुअल धर्म क्या है, आप श्री एस एन Goenka Ji को सुन सकते हैं। मैंने उनको बहुत बहुत सुना है, बहुत ज़्यादा सुना है, और जिस सच्चाई के साथ वो चीज़ें बोलते हैं वो अनमैच्ड है, अनमैच्ड है। ओके, तो ऐसी मैंने अरे और भी चीज़ें सुनी है और बहुत सारी चीज़ों में मैंने पकड़ा भी है कि कहीं ना कहीं बेवकूफ़ बनाया जा रहा है हमें Osho के द्वारा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरी क्या औकात है उनके सामने कि उनको मैं जज, उनको जज करूँ कि वो रियलाइज बीइंग थे या नहीं थे, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। और कहीं ना कहीं वो लोगों को इंस्पायर करते हैं, अनेकों लोगों को उन्होंने इंस्पायर किया है और उनकी बातें सुन के मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। जब हमें कोई कहानी सुननी होती है, कुछ ऐसा सुनना होता है, तो he is a very very great being. और जिस तरीके से वो अपनी बात लोगों तक पहुंचाते थे तो वो बात लोगों तक पहुंचती थी। लोग, कई लोगों को तो मैंने ऐसे सुना है कि Osho को सुनना ही अपने आप में एक मेडिटेशन है। तो ओके, ये सब ठीक है, परंतु अगर आप कहोगे कि Sadhguru Osho को कॉपी करते हैं बिना तथ्यों के आधार पे, मैं चीर दूंगा, बस सिंपल सी बात है। ओके, अब इसको भी हम थोड़ा और आगे लेके चलेंगे। अब जब हम Osho की बात कर रहे हैं तो Osho जो है Osho ने विज्ञान भैरव तंत्र की बात करी। Osho ने भगवान बुद्ध के द्वारा दिया गया जो मार्ग था Vipassana, वो लोगों तक पहुंचाया, जो कि वो सफल नहीं हो उसमें, क्योंकि वो ढंग से सिखा ही नहीं पा रहे थे और उनको Vipassana का ज्ञान बिल्कुल भी नहीं था। उन्होंने कहा था, एक मैं ऑडियो सुन रहा था, उन्होंने एक एक व्यक्ति को बोल रहे थे, सुना रहे थे कि रात को Vipassana नहीं करी जाती है। वाह, मेरे साथ Vipassana मेडिटेटर थे, Vipassana मेडिटेशन वो करते थे, उन्हीं के द्वारा मुझे भगवान बुद्ध की ग्रेटनेस के बारे में पता चला था कि किस लेवल के भगवान बुद्ध है। और अगर आपको भी उनके बारे में ज़्यादा जानना है तो मैं नीचे एक चैनल का लिंक दे रहा हूँ, व्हाट्स फरहान करके एक चैनल है, वो चैनल देखना। वहाँ पर भगवान बुद्ध के बारे में आपको अनेकों अनेकों कहानियाँ सुनने को मिलेंगी और उनकी ग्रेटनेस जानने को मिलेगी। तो फिर मैंने उनसे पूछा, मैं भी, मेरे माइंड में भी Osho के लिए बहुत बड़ी जगह थी। जब हम सुनते हैं स्टार्टिंग में हमें ज्ञान नहीं होता तो हमें लगता है कि ये व्यक्ति बहुत बड़ा है। फिर जब मैंने धीरे धीरे बात सुनी तो मेरे को भी धक्के लगने लगे। मेरे भी जो कॉन्सेप्ट थे ना, मेरे मेरे मन में जो मैंने धारणाएँ बनाई थी वो टूटने लगी। तो मुझे भी झटका लगा कि भाई बेवकूफ़ बन गया मैं भी, ठीक है। तो Vipassana हर मोमेंट पे करी जा सकती है, हर मोमेंट पे, रात में मना नहीं होता है, हर इंस्टेंट पे Vipassana करी जा सकती है, हर मोमेंट पे। Vipassana का मतलब ही यही है। ओके, किताबें पढ़कर बड़ी बड़ी बातें करी जा सकती हैं, करी जा सकती हैं। और समाधि के अलग अलग लेवल होते हैं, आठ लेवल होते हैं। केवल योगा में नहीं, भगवान बुद्ध ने भी जिन की बात करी है वहाँ पे भी आठ लेवल होते हैं। ओके, सो आठ लेवल वहाँ भी बात चल रही है, यहाँ भी बात चल रही है। डिफरेंट डिफरेंट लेवल पर लोग आकर फंस जाते हैं और सोचते हैं कि उन्होंने सब पा लिया है। इस वजह से वो लोग पब्लिक में आ जाते हैं। और क्योंकि कुछ स्टेट्स ऐसी होती हैं, एक स्टेट होती है दिव्य मनस। दिव्य मनस एक ऐसी स्टेट होती है जहाँ पर आप जो चाहो वो कर सकते हो। यूनिवर्स में ऐसा लगता है कि यूनिवर्स आपके अधीन हो गया, लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपके लिए ही काम कर रहा है। उसके ऊपर फिर एक आत्म शरीर होता है, उसके ऊपर परमात्मा शरीर होता है, उसके ऊपर फिर शून्य शरीर होता है। आत्म शरीर में भी आपको ऐसा लगेगा कि मैं बहुत खतरनाक हो गया हूँ, सब कुछ आपके हाथ में है। और आत्म शरीर से भी अगर आप बाहर निकल गए तो फिर परमात्मा शरीर है। परमात्मा शरीर में फिर तो वो इतना खतरनाक होता है, आपको लगता है कि आप ही भगवान हो, सब कुछ पा लिया। लेकिन उसके ऊपर भी एक पर एक और चीज़ होती है जिसे शून्य शरीर कहा जाता है। वही परम मुक्ति का द्वार, परम मुक्ति वही है जिसको निर्वाण भी कहा जाता है। तो आपको मैं एक और एग्जांपल दूंगा, महर्षि महेश। महर्षि महेश जो है वो भारतवर्ष में एक योगी हुए, शायद उन्नीस सौ के दश, दशक में हुए थे, वो उन्नीस सौ में हुए थे। तो एक बार वह श्री एस एन Goenka Ji से मिलते हैं और एस एन Goenka Ji की उनके साथ चर्चा होती है, ठीक है, चर्चा होती है तो एस एन Goenka Ji से जब बातचीत चल रही होती है महर्षि महेश की, तो एस एन Goenka Ji उन्हें अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में बताते हैं। और जब एस एन Goenka Ji एक्सपीरियंसेस बता रहे होते हैं तो महर्षि महेश उनके एक्सपीरियंस सुनने के बाद बोल देते हैं कि हो गया, अब आपका जो रियलाइजेशन है वो हो चुका है। तो श्री एस एन Goenka Ji बाद में आकर पत्र लिखते हैं, अपने जो भी संगी साथी होते हैं सबको पत्र लिखा जाता है, उन तक बातें पताई पहुंचाई जाती है कि मैंने, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो इस लेवल से भी आगे जा चुके हैं, इससे भी आगे लेवल होते हैं। तो महर्षि महेश भी उस किसी लेवल पर थे और वहाँ पर उनको लग रहा था कि मैं मुक्त हो चुका हूँ, परंतु वो सत्य नहीं था। एस एन Goenka Ji झूठ नहीं बोल सकते, हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, उससे भी नेक्स्ट लेवल होते हैं। और ये बात तो मैंने जब सदगुरु से सुन ली है कि शून्य शरीर, ये सारी चीज़ें जब मैं सेवन शीट्स ऑफ बॉडी की बात कर रहा हूँ, तो फिर मुझे किसी और से सुनने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल सच बात है, बिल्कुल सच बात है कि आप आकर फंस सकते हो, फंस सकते हो। आपको लग सकता है कि ये आदमी बड़ा ख़तरनाक है, होगा वो कहीं ना कहीं फंसा हुआ होता है, होता ही है। अनेकों बड़े बड़े लोग होते हैं। जब सदगुरु शिव योगी थे अपने किसी जन्म में, तो उस जन्म में उनके आसपास के लोगों को पता लगता था कि ये सर्वशक्तिमान है, मतलब इनको सब कुछ प्राप्त हो चुका है। लेकिन शिव योगी को पता था कि अभी वो उस लेवल तक नहीं पहुंचा है जिस लेवल पर लोग उसको समझ रहे हैं। वो अपनी खोज जारी रखते हैं और अगले जन्म में उनको उनके गुरु श्री पलनी स्वामी, पलनी महामुनि आकर उनको उस परम ज्ञान के दर्शन करवाते हैं। तो लोग फंसे हुए रहते हैं, लोगों को पता नहीं चलता है। विख्यात जो अपना, अपने आप को विख्यात करने की जिसके अंदर चेष्टा होगी, इच्छा होगी, वो कहीं ना कहीं फंस चुका है। मुझको ऐसा लगता है जितना मैं एनालाइज कर चुका हूँ। सो इतनी सारी बातें कहने के बाद मैं निगेटिव नहीं बोल रहा हूँ, बस मैं आपके सामने ये चीज़ें रख रहा हूँ कि ऐसी चीज़ें होती है और मैं अभी किसी को वैलिडेट भी नहीं कर सकता हूँ क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ी क्रांति लाई थी। मैं अभी बोल रहा हूँ, मैं Osho का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, बहुत बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और हर किसी को उन्हें सुनना चाहिए क्योंकि जो काम वो करके गए हैं वो काम करना कोई ला पता नहीं हज़ारों हज़ारों सालों में, लाखों सालों में एक ऐसा बीइंग पैदा पैदा होता होगा। ओके, और उन्होंने वो काम इतना फेमस वो उस समय हुए थे जब ना ही ऐसा मीडिया था ना कुछ था। उस ज़माने में उन्होंने जाकर पूरी दुनिया में रिवॉल्यूशन लाया था, पूरी दुनिया में रिवॉल्यूशन लाया था। I bow down to him, really I bow down to him. भाई मैं अभी भी सुनता हूँ, मैं लोगों को ना उनकी वीडियोस भेजता हूँ। अगर आपको इंस्पिरेशन चाहिए, आप अपनी ज़िंदगी में बहुत गिर चुके हो, डिप्रेसिव स्टेट्स में आ चुके हो, सुनो Osho को। जो आपके अंदर ऊर्जा बढ़ती जाएगी वो वो आपको आपकी ज़िंदगी में ऊपर उठाएगी, बिल्कुल उठाएगी। ओके, अब हम इसके बाद बात करते हैं Osho के और भी मेथड्स हैं जो उन्होंने दी, जैसे मिस्टिक रोज़ मेथड हुआ, इसके अलावा और भी कुछ मेथड हो सकते हैं, पर उनका जो मेन वर्क था वो विज्ञान भैरव तंत्र पे था। ओके, और वो फिलोसॉफिकल ज़्यादा थे, मतलब उनकी बातें बहुत ज़्यादा होती थी, लोगों से बातचीत बहुत ज़्यादा करते थे, पब्लिक में जाके टॉक्स बहुत दिया करते थे। ओके, उन्होंने कोई एनर्जी स्पेसेस एस्टेब्लिश नहीं करे। तो Osho के बारे में मैंने जितना बोलना था मैंने आपके सामने रख दिया। अब Sadhguru के बारे में दो चार चीज़ें आपके सामने रखना चाहूँगा। तो Sadhguru का जो जन्म था वो हुआ था मध्य रात्रि में। मध्य रात्रि का मतलब जो रात्रि का, रात्रि के समय पे जो संध्या काल होता है, ग्यारह चालीस से बारह बीस इसके बीच हुआ था। ओके, जब मैंने Osho के बारे में बात करी तो आपने बड़ी कन्विक्शन से सुनी होगी कि हाँ भाई ऐसा हुआ होगा, लेकिन जब मैं Sadhguru के बारे में बोलूँगा तो जो Sadhguru के फ़ैन नहीं है वो ये सोचेंगे कि अब बेवकूफ़ बना रहा है, अब बेवकूफ़ बना रहा है, ऐसा हो नहीं सकता कि Sadhguru ने रात्रि संध्या काल में जन्म लिया। लिया जा सकता है, उन्होंने अपनी किताब में साफ लिखा है कि ये I have done it on my will. Okay, Shri Krishna भी मध्य रात्रि में ही पैदा हुए थे। ग्रेट ने अभी we will talk about it, अगर आप सुनना चाहते हैं तो I can give any number of points, any number of points. Okay, बचपन से उन्हें पढ़ाई लिखाई में किसी चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं था, वो स्कूल बंक मार लेते थे और बचपन से ही वो स्कूल बहुत कम जाते थे। स्कूल के बाहर कोई पेड़ था उसके ऊपर बैठे रहते थे। बचपन में उन्हें मेडिटेटिव स्टेट्स वगैरह वगैरह फील होने लगती थी और उन्हें सोलह साल की उम्र से पहले उनकी आंखों के आगे एक पहाड़ दिखता था, एक चमकीला पहाड़ दिखता था और उन्हें ऐसा लगता था कि हर किसी की आंखों के आगे एक पहाड़ हर किसी को दिखता है। तो जब वो शायद सोलह साल के थे तो उन्होंने अपने दोस्तों से पूछ ही लिया एक दिन, उनके दोस्तों ने कहा हमें तो नहीं दिखता है। तो फिर Sadhguru वो पहाड़ ढूंढने निकले और जब वो शायद उन्नीस साल के थे तो उन्होंने पहली बार वेलिंगिरी माउंटेन्स को देखा। वो कहते हैं जिस दिन मैंने वेलिंगिरी माउंटेन्स को देखा उस दिन के बाद से वो पहाड़ जो उनकी आंखों के आगे दिखता था वो उन्हें दिखना बंद हो गया और उन्हें पता चल गया कि इस पहाड़ से कोई ना कोई रिलेशन है। ओके, Sadhguru का जन्म, ये वाला जो जन्म है वो केवल और केवल ध्यान लिंगम को प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए किया गया था। सारा काम उनका ध्यान लिंग की प्राण प्रतिष्ठा करने का था इस जीवन काल में, क्योंकि पिछले जीवन काल में Sadhguru श्री ब्रह्मा जब वो थे तो उस समय Sadhguru श्री ब्रह्मा ध्यान लिंग बनाने में असफल रहे थे। उन्होंने जाने से पहले बोला था this one will be back, this one will be back. और जब वो इस बार आए उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ किस किस को कहाँ कहाँ पैदा होना है हर एक चीज़ डिसाइड करके आ चुके हैं। ऐसा Sadhguru कहते हैं कि ये चीज़ आपको पचेगी नहीं कि मैं ऐसी बातें कर रहा हूँ, बट वो कहते हैं कि ये सच है, हमारे लिए सच है, आपके लिए सच हो या ना हो। उनकी लाइफ का मेन मोटिव क्या है? ध्यान लिंग को कॉन्सिक्रेट करना। और उन्हें इस बात का कब पता चला? जब वो 25 जब वो 25 साल के थे तो उनको चामुंडी हिल मैसूर में जो है वहाँ पर जाके कुछ एक्सपीरियंसेस हुए थे और धीरे धीरे उनकी जो मेमोरीज थी पास्ट लाइफ की वो सारी उनके सामने आने लगी। तब उनको ज्ञात हुआ कि उनका जो मेन मिशन है वो है ध्यान लिंग को प्राण प्रतिष्ठित करना और ध्यान लिंग की जो प्राण प्रतिष्ठा है वह बयालीस साल से पहले ही उन्हें पूरी करनी थी। तो 25 साल से लेकर बयालीस साल तक का के बीच का जो सफ़र तय किया गया था, ये सत्रह साल का, ये पूरा ध्यान लिंग को कॉन्सिक्रेट करने के लिए किया गया था। योगा क्लासेस लेना, लोगों को तैयार करना, जो भी चीज़ें हैं ये सब कुछ, आश्रम का निर्माण करना, ये हर एक चीज़ केवल और केवल एक ही चीज़ के लिए करी जा रही थी, ध्यान लिंग की प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए। जब वो 25 साल के थे उस समय पर उनको जो अनुभव हुए थे, एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, 25 साल से पहले वो मेडिटेटिव स्टेट्स में जाते थे। उनके कॉलेज में लोग उनके पास अपने प्रॉब्लम्स लेकर आते थे, प्रॉब्लम्स के लोगों को सोल्यूशन देते थे और he was an extraordinary being, extraordinary being. और ऐसी बहुत सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो उनकी किताब में, Sadhguru more than a life, ये इंग्लिश में है और हिंदी वाला जो इसका वर्जन है उसका नाम है युगन युगन योगी। आप उस किताब को पढ़ सकते हैं। और एक चीज़ और बता देता हूँ आपके बारे में, जब मैंने Sadhguru Osho के बारे में बोला था कि उनके बारे में पंडितों ने भविष्यवाणी करी थी कि वह बड़े होकर अगर 21 साल तक जी गए तो वो बुद्धत्व को प्राप्त होंगे। इसी प्रकार से सद्गुरु के बारे में उनके माता-पिता एक, एक साधु थे जो उनके घर से घर के आगे से गुजर रहा था, तो उन साधु से उनके माता-पिता ने पूछा कि हमारी बड़ी लड़की की शादी कब होगी। तो उन वो जो साधु थे, साधु ने बड़ी लड़की की शादी के बारे में कुछ भी नहीं कहा। बोला कि तुम्हारी छोटी लड़की की शादी अगले साल को इस तारीख में होगी। और फिर जब उन्होंने सद्गुरु के बारे में पूछा, जग्गी, सद्गुरु का नाम जग्गी था, जग्गी के बारे में पूछा तो उन साधु ने ये बोला कि ये लड़का 35 साल की उम्र के बाद एक मंदिर का निर्माण करेगा। तो यह बात सब लोगों ने उन्हें हंसी में उड़ा दी कि ये और मंदिर बनाएगा, कि ये सद्गुरु कहते हैं मैं तो ब, ब, मैं बचपन में मंदिर में जाता ही नहीं था, मैं मंदिर के बाहर खड़ा रहता था, मेरे घर वाले मुझे बाहर खड़ा कर देते थे उस आदमी के साथ जो लोगों की चप्पल की रेख देख करता था। और जो साधु थे उन्होंने ये भी बोला था कि लोग गाय भैंस चराते हैं, ये इंसानों को चराएगा। और ये बात बिल्कुल सच। साधु के कहे अनुसार जो सदगुरु से जस्ट बड़ी बहन थी उनकी शादी साधु के द्वारा बताई गई डेट पे ही हुई और जो सदगुरु की बड़ी बहन थी वो घर छोड़कर चले गई थी। श्री रामकृष्ण परमहंस मिशन को उन्होंने ज्वाइन किया, वहाँ पर उन्होंने ब्रह्मचर्य लिया। तो साधु ने केवल इसलिए नहीं बोला था क्योंकि साधु को पता था कि इसकी शादी नहीं होगी, वो चले जाएंगी। और आप पिछले अभी कुछ समय पहले ही सदगुरु की जो बह, बड़ी बहन थी उन्होंने अपनी बॉडी लीव करी और उनका अंतिम संस्कार सदगुरु ने ही किया था।
और वो श्री रामकृष्ण परमहंस वाली जो लीनिएज है उसी जगह पर जाके उन्होंने दीक्षा ली थी और संन्यास लिया था। सो, सदगुरु का सही में का Osho को कॉपी करते हैं तो कुछ लोग बताओ क्या करते हैं कि कुछ कहानियाँ जो सदगुरु ने कही है वही कहानियाँ जो Osho ने कही होंगी इनको कंपेयर कर देते हैं, कहेंगे जो Osho ने कहा वही सदगुरु ने कह दिया, तो Osho, Osho को सदगुरु कॉपी कर रहे हैं। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। न्यूटन ने भारत से कॉपी करके लॉ ऑफ मोशन दे दिए, तब तुमने नहीं कहा कि न्यूटन ने कॉपी कर दिया। लेकिन एक बात या एक लाइन जो जैसी सदगुरु ने बोली है वैसी Osho की किसी, किसी किताब में मिल गई तो कह दो कॉपी करते हैं, कॉपी करते हैं। सुनो, अब सुनते जाओ कि Osho ने जो मेथड्स थे उनके बारे में मैंने आपको बताया। सदगुरु के द्वारा सिखाए जाने वाले मेथड्स कौन-कौन से हैं। इनर इंजीनियरिंग में सदगुरु शांभवी महामुद्रा की दीक्षा देते हैं। पूरी दुनिया में कोई भी शांभवी महामुद्रा की दीक्षा नहीं दे रहा है, पब्लिक में तो बिल्कुल भी नहीं दे रहा है। कहीं कहीं पर दे रहा होगा, कोई बड़े-बड़े महामुनि होंगे वो क्लोज ग्रुप में दे रहे होंगे, क्योंकि इतने पब्लिक में देना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। उस लेवल की आपके पास एनर्जी सिस्टम होना चाहिए। सदगुरु भाव स्पंदना करवाते हैं, सदगुरु शून्य और शक्ति चलन में दीक्षा देते हैं। आप फिर से सर्च कर लेना पूरे यूट्यूब पे, पूरे इंटरनेट पे, जहाँ जहाँ पे आपके रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। शून्य में क्या कोई और दीक्षा देता है सदगुरु के अलावा? कोई भी नहीं देता है, दे ही नहीं सकता। इतने लार्ज स्केल पे शून्य इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि वहाँ पर ध्यान लिंगम स्थापित किया गया है। ध्यान लिंगम बहुत पावरफुल एनर्जी स्पेस है, उसकी वजह से ही इतने लार्ज स्केल पर शून्य दिया जा रहा है। उसके बाद सदगुरु एक प्रोग्राम अटेंड करवाते हैं जो एट डेज साइलेंस प्रोग्राम है। उसका नाम मैं नहीं लूँगा क्योंकि वो इतना पावरफुल प्रोग्राम है। सदगुरु ने बोला है कि वो वर्ड आपको इतना कैजुअली अटर भी नहीं करना है। ओके, तो ये तो रहे मेन प्रोग्राम। इसके अलावा सदगुरु सिखाते हैं हठ योगा। हठ योगा की बात पूरे वर्ल्ड में सदगुरु के अलावा और कोई दूसरा बंदा करता हुआ दिख रहा है क्या? मुझे तो नहीं सुनाई देता। मैंने तो उन्हीं के द्वारा नाम सुना हठ योगा। होंगे और लोग होंगे जो योग योग अष्टांग योग आपने ज़रूर सुना होगा क्योंकि वो महर्षि पतंजलि ने उसको फेमस किया था। लोग महर्षि पतंजलि के द्वारा सिखाई गई जो प्रैक्टिसेस है, क्योंकि महर्षि पतंजलि इतने फेमस इसलिए है क्योंकि वो अभी लेटेस्ट में है और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया था और लोग उन्हीं को रेफ़र करते हैं महर्षि पतंजलि को। और फिर एक बुक है जिसे हठ योग प्रति हठ योग प्रदीपिका भी कहा जाता है। तो है, थोड़ा थोड़ा लोगों ने इसके बारे में सुना है, बट लार्ज स्केल में हठ योगा के बारे में या, या हठ योगा जो सिखा रहा है वो सदगुरु ही सिखा रहे हैं। ओके, हठ योग के अंदर वो क्या सिखाते हैं? आपने सूर्य नमस्कार सुना होगा आज से पहले, क्या आपने कभी सूर्य क्रिया सुना? नहीं सुना। सूर्य क्रिया सदगुरु के अलावा कोई नहीं सिखा रहा है।
योगासनास तो सदगुरु ऑब्वियसली पूरी दुनिया सिखा रही है। भूत शुद्धि एक प्रोग्राम होता है, वो प्रोग्राम क्या Osho ने कभी सिखाया? नहीं सिखाया। इसके बारे में Osho ने कभी बात करी? नहीं करी। किताबें पढ़ के बहुत सारी बात करी जा सकती हैं, शिव के बारे में बात करी जा सकती है। मैं अगर बहुत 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 अच्छा बोलने वाला हूँ, मैं बात कर सकता हूँ। अमीश त्रिपाठी ने बहुत बढ़िया किताब लिखी है, पढ़ो जाके। इसका मतलब वो नहीं है कि आप उसका कंपैरिजन सदगुरु से करने लगो। ओके, भूत शुद्धि नहीं सिखा रहे हैं Osho, सिखाया ही नहीं अपनी ज़िंदगी में कभी। और प्रोग्राम की बात करूँ, सूर्य नमस्कार, सूर्य क्रिया, सूर्य शक्ति, योगासनास, Osho ने योगासनास के बा-, योगासनास के बारे में निगेटिव रिमार्क्स दिए होंगे कि ये कर क्यों रहे हो तुम, उल्टा क्यों लेटे, उल्टा क्यों खड़े हो अपने सिर के ऊपर, क्या ज़रूरत है इसकी। ओके, इसके अलावा हठयोग की और प्रैक्टिसेस हैं। अंग मर्दना, अंग मर्दना भी लोगों ने सुना होगा, बिल्कुल सुना होगा, लेकिन जिस लेवल, जिस लेवल पर सदगुरु बात कर रहे हैं उस लेवल पर किसी ने अंग मर्दना की बात नहीं करी। सदगुरु ईशा क्रिया लोगों को दे रहे हैं यूट्यूब पे फ्री। उपयोगा, उपयोगा, उपयोग सदगुरु के अलावा आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना उपयोगा। अगर सदगुरु की वीडियो ना आई तो मुझे आके बता देना, सदगुरु के अलावा किसी और की वीडियो आएगी भी नहीं, आ ही नहीं सकती, क्योंकि आज से पहले किसी ने बात ही नहीं करी उपयोगा की, किसी ने बात ही नहीं करी। शक्ति चलन क्रिया कि कौन बात कर रहा है यूट्यूब पर, सर्च कर लेना आप, सदगुरु के अलावा किसी और का नाम आ जाए तो। तो कहाँ से सदगुरु ने कॉपी कर दी? अगर हाँ एक भी वीडियो ऐसी आ जाए Osho की, शक्ति चलन सर्च करो Osho आ जाए, शक्ति चलन शून्य सर्च करो Osho आ जाए, तो, तो मैं मानूं कि Osho भी शून्य में लोगों को इनिशिएट करते थे। नहीं करते थे भाई, कर ही नहीं सकते इतने लार्ज स्केल पे। तो भगवान बुद्ध ने भी लोगों को शून्य नहीं दिया, क्योंकि आप शून्य ऐसे नहीं दे सकते, लार्ज स्केल पे शून्य दिया ही नहीं जा सकता। तो भैया अनेकों ऐसी प्रैक्टिस है जो ईशा योगा सेंटर में दी जा रही है, और वेट करो, सुनते जाओ बस। अब सदगुरु ने लिंग भैरवी देवी की प्राण प्रतिष्ठा करी, और इस दुनिया में इस समय पर लाइव अगर कोई गुरु है, उनमें से कोई एक गुरु भी बता दो जिन्होंने किसी भी पावरफुल देवी की प्राण प्रतिष्ठा करी हो। और अभी लिंग भैरवी देवी केवल 11 या 12 साल की है बस, वो इतनी फेमस हो चुकी है। अभी धीरे धीरे आप देखना आने वाले 10-15 साल में आपको पता चलेगा इंटेंसिटी, हर कोई देवी के बारे में बात कर रहा होगा। ओके, फिर सदगुरु ने अनेकों शिव, अनेकों लिंग स्थापित किए हैं, जैसे योगेश्वर लिंगा, आदि योगी अलायम, और नाग प्रतिष्ठा करी है सदगुरु ने ईशा योगा सेंटर जो बेंगलुरु में बन रहा है, सदगुरु सन्निधि नाम से जाना जाता है वो। नाग प्रतिष्ठा, क्या Osho ने कभी नाग प्रतिष्ठा करी? कॉन्सिक्रेशन किया कोई? नहीं, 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 नहीं। कैसे कह रहे हो कि कॉपी कर दिया? कैसे कह रहे हो?
कैसे कह सकते हो जब तक जानते ही नहीं हो? और कंपैरिजन कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। इस दुनिया में किसी दूसरे व्यक्ति का नाम बता दो जिन्होंने ध्यान लिंग जैसा प्राण प्रतिष्ठा करी हो, सातों चक्र एक ही जगह पर एक ही लिंग में स्थापित कर दिए हो। लोग आदि शंकराचार्य को बहुत बड़ा मानते हैं। I really bow down to him. वो बहुत बड़े बीइंग थे। उन्होंने भारत के अनेकों मठों को का पुनर् पुनर्जीवित किया था, जीर्णोद्धार किया था। लेकिन क्या उन्होंने ध्यानलिंगम जैसे किसी एनर्जी, पावरफुल एनर्जी स्पेस का कॉन्सिक्रेशन किया था? नहीं किया था, नहीं किया था। जब इतना खतरनाक बीइंग आपके सामने है, आप उसे इतनी सी बात बोलकर मिस कर जाओगे कि ये कॉपी करता है, और वो भी क्यों? क्योंकि आपने कहीं पे दो लाइन एक जैसी पढ़ ली। इसी इसी चीज़ को लेकर आप मिस कर जाओगे इतने बड़े बीइंग को। कोई आपको गुमराह करना चाह रहा है, आप गुमराह हो जाओगे, अपनी बेवकूफ़ी में फंस जाओगे। क्या है ये? There is no comparison, no comparison. बहुत सारे लोग ये बोल के मिस कर जा रहे हैं सदगुरु को कि इन्होंने तो कोई वेद और स्क्रिप्चर नहीं पढ़े हैं। क्या ज़रूरत है? क्या ज़रूरत है? पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। सब कुछ अंदर से ही आया है, सब कुछ अंदर ही है। स्वयं आदि शंकराचार्य बोल के जा चुके हैं, सब कुछ अंदर ही है, बाहर देखने की तो ज़रूरत ही नहीं है। आखिरी में कंक्लूड करूंगा, Osho का काम लोगों को मेडिटेशन प्रोवाइड करना था। सदगुरु का काम ना ही फिलॉसफी करना है और ना ही बोल बोल के बातों बातों में मेडिटेशन करवाना है। वो कहते हैं कि मेरा काम है एनर्जी स्पेस क्रिएट करना। मैं एक ही चीज़ में मास्टर हूँ, मैं एनर्जी मैकेनिक हूँ। इस कमरे के अंदर प्रेजेंट जो एयर है, थिन एयर, इसको अगर एनर्जाइज करना है मैं कर सकता हूँ। ये बात मेरे लिए लिविंग रियलिटी है। एक बार मैं सत्संग अटेंड करने गया था 2019 में, इंदिरा गांधी स्टेडियम में, दिल्ली में। सदगुरु वहाँ आए, लगभग 5000 लोग रहे होंगे। उन्होंने कहा अपनी आंखें बंद कीजिए, अपने हाथों को अपनी टांगों पर ऐसे रखिए और हल्की सी गर्दन करके ऊपर बैठ जाइए। उसके बाद सदगुरु ने कुछ ऐसा ऐसा करना स्टार्ट करा और लोग कुछ मेडिटेटिव स्टेट में जाने लगे, कुछ ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे, कुछ ज़ोर ज़ोर से रोने लगे। सो, ये तो मेरे लिए लिविंग रियलिटी है। मैं नाग प्रतिष्ठा भी अटेंड करके आ चुका हूँ, मैं ध्यान लिंगम टेम्पल विजिट करके आ चुका हूँ, मैं ऑलरेडी लिंग भैरवी देवी टेम्पल विजिट करके आ चुका हूँ। मेरे पास भैरवी देवी गुड़ी भी है, मेरे पास ध्यान लिंगम यंत्रा भी है। जब मैं इनके पास बैठता हूँ या कोई ऐसा व्यक्ति मेरे कमरे के अंदर आता है जो थोड़ा सा भी सेंसिटिव है, वो अंदर आके कहता है कि भाई यहाँ का माहौल कुछ और है, मेरी वजह से नहीं, वो जो दो एनर्जी स्पेसेस मेरे पास रखे हुए हैं उनकी वजह से है ये। सदगुरु का काम ये है, कंपैरिजन किसी से भी नहीं कर सकते। कुछ और लोग ऋषि प्रभाकर का भी नाम लेते हैं और कहते हैं कि सदगुरु ने ऋषि प्रभाकर से योगा सीखा था।
इस बारे में भी कभी और बात करेंगे, अगर आप बात करना चाहते हो मैं प्लीज़ इसके बारे में आपके सामने बात रखूँगा। मैं अगेन फिर से कह रहा हूँ, मैं Osho को really I I bow down to him, मेरी कोई औकात नहीं है उनके सामने। परंतु अगर आप ये बोलोगे कि सदगुरु ने कॉपी करते थे तो भाई मेरा तो बोलना बनता है, मैं किसी से भी Debate कर सकता हूँ इस बारे में, किसी से भी, किसी से भी। और डिसरिस्पेक्ट बिल्कुल भी नहीं है मेरी तरफ से Osho के लिए, बिल्कुल भी नहीं है। हम आज भी उनको सुनते हैं, परंतु आप ये बोलकर सदगुरु को मिस ना करें कि वो उनको कॉपी करते थे। ये करते ही नहीं थे और आप उनको मिस भी ना करो, क्योंकि जो बीइंग आपके सामने इतनी दुनिया में जाकर, पूरी दुनिया में जाकर लोगों को प्रभावित कर रहा है, कुछ तो होगा उसमें, कुछ तो होगा। लोग मर रहे हैं उनसे मिलने के लिए, कुछ तो बात होगी उनमें। तो मिस मत कीजिए, उनके द्वारा बनाए गए जो एनर्जी स्पेसेस है उनको विजिट कीजिए। Osho थे आज से पहले, आप उस ज़माने में पैदा नहीं हुए, पर इस ज़माने में सदगुरु हैं। आप उनके पास जाइए, उनके बनाए गए जो एनर्जी स्पेसेस है वहाँ विजिट कीजिए। मिलेंगे आपसे फिर अगली वीडियो में, किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।